Hello and Welcome Dear Kids आज हम पढ़ने वाले हैं Maths Insider के Lesson 2 को जो की है Comparison Comparison का Big और Small हम पढ़ चुके हैं आज हम Tall and Short पढ़ेंगे Tall और Short हम पढ़ने वाले हैं यापर Tall मतलब होता है लंबा और Short मतलब होता है छोटा सा ठीक है? तो कोई चीज होगी Tall और कोई चीज होगी Short तो हमें पहचानना है कि कौन सा Tall है कौन सा Short है तो यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर एक ममा बनी हुई है और ममा क्या कह रही है? I am Tall ममा कह रही है कि मैं जो हूँ लंबी हूँ और यहाँ पर एक छोटी सी बेबी है जो कह रही है I am Short वो कह रही है मैं छोटी सी हूँ ठीक है? यहाँ पर एक exercise है हमें कहा क्या जा रहा है? Tick the tall and cross the short जो tall है उसे tick करना है और जो short है उसे उसे cross कर देना है तो आप बताइए कि यहाँ पर जो दो trees बने हुए है इसमें जो tall है वो कौन सा है? यह वाला है तो इसे हम टिक कर देंगे जो यह वाला है वो short है से cross कर दिया है यहाँ जिराफ और zebra है जिराफ लंबा है, tall है तो उसे tick कर देंगे जो जेबरा है तो इसे cross कर देंगे ठीक है? next है यहाँ पर एक बड़ी सी सीडी है और एक छोटा सा stool है तो सीडी लंबी है तो इसे tick कर देंगे स्टूल को कर देंगे cross यहाँ पर दो bottles रखी हुई है एक बड़ी है बड़ी को tick कर देंगे और छोटी वाले को कर दिंगे cross आपको इस सारा काम pencil से करना है thank you so much, मिलते हैं next video में till then take care